इतने रिस्की वाले माहौल में कि 2026, 27, 28 के लिए Optional बचेगा या फिर नहीं, इस हिसाब से हमें कौन सा Optional चूज करना चाहिए जिसमें हम सबसे ज्यादा सेफ रहें। मतलब तुम में से बहुत सारे बच्चे होंगे जो कोई Optional पढ़ना चाहते हैं, हो सकता है आप पे टाइम हो, पैसा भी हो, क्या पता Optional ना हटे, हट गया तो देखी जाएगी, वरना नहीं हटा तो काम ही आ जाएगा। तो इस हिसाब से आज की डेट में कौन सा तुम्हें Optional लेना चाहिए, इस वीडियो में बात करते हैं। देखो यार, एक वो Optional होते हैं जो थोड़े स्टैंडर्ड टाइप के होते हैं, मतलब उनका जो सिलेबस है वो तुम्हारे जीएस में जो सब्जेक्ट्स है ना उनके सिलेबस से काफी हद तक मैच करता है। ऐसे ऑप्शंस के नाम मैं तुम्हें बता दूं, psir मतलब political science and international relations, history, geography, sociology, economy या फिर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन हो गया। ऐसे ऑप्शंस का फायदा ना जीएस में भी हमें मिलता है। फिर एक दूसरे टाइप के Optional आते हैं जिनका जीएस के सिलेबस से इतना कुछ खास लेना देना नहीं है। ऐसे ऑप्शंस के मैं नाम तुम्हें बताऊं, जैसे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग हो गया, जैसे उर्दू Optional हो गया, जैसे तमिल Optional हो गया, मैनेजमेंट हो गया, कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी हो गया। तो अगर तुम 26, 27, 28 के लिए तैयारी कर रहे हो और Optional हट जाते हैं तो ये Optional तुम्हें बहुत मतलब बहुत माइनर सा ही कुछ फायदा देंगे, अदरवाइज कुछ खास फायदा नहीं होने वाला इनको पढ़ के। जबकि दूसरी साइड जो मैंने स्टैंडर्ड ऑप्शंस तुम्हें गिनाए हैं वो तुम्हें बहुत ज्यादा फायदा दे देंगे। अगर तुम्हारा Optional Hindi साहित्य भी है, ठीक है, वो भी तुम्हें फायदा दे देगा, एसे में भी दे देगा, एथिक्स के पेपर में भी दे देगा। और ये बात मैं सिर्फ बोल रहा हूँ 2026, 27, 28 वालों के लिए, ठीक है। 25 वाले भाई तुम्हें जो लेना लो यार।